जैसे कि होली पर्व आने वाला है तो होली पर्व का होलाष्टक का भी वीडियो दे दी हूँ। होली पर्व के दूसरे दिन क्या होता है? परिवा। जैसे दीपावली के दूसरे दिन परिवा होती है, उस दिन सभी दुकान, प्रतिष्ठान सभी कुछ बंद रहते हैं, शुभ कार्य बंद रहते हैं, घर से कोई बाहर नहीं जाता है, क्योंकि तंत्र क्रियाएँ चौराहे पर, तिगड्डा पर, दोराहे पर, रास्ते में किया रहता हुआ है। जो तंत्र वगैरह करते हैं तो फलित ही होता है कि उनको बताया जाता है कि यहाँ यहाँ जाकर छोड़ के आओ, जिसमें जौ हो रहता है, सिंदूर रहता है, काजल रहता है, पानी रहता है, बहुत सारी अलग अलग तंत्र की अलग अलग चीज़ें होती हैं जो कि चौराहे, त्रिगड्डा, दुगड्डा और रास्ते में डाला जाता है। तो इसी, इन्हीं सब कारणों से परिवार के दिन सभी चीज़ें वर्जित रहती हैं कि कम से कम बाहर जाएं। उसी प्रकार से जैसे कि दीपावली के दूसरे दिन भाई दूज पूजा, चित्रगुप्त पूजा सब मनाए जाते हैं, उसके बाद गोवर्धन पूजा सब होता है। उसी प्रकार से होली के भी दूसरे दिन भाई दूज भी मनाई जाती है, चित्रगुप्त पूजा भी मनाई जाती है और परिवा भी मनाई जाती है, जो कि ज्ञान अभाव में, यानी कि लोगों को ये बहुत सारे लोगों को पता नहीं है कि होली के दूसरे दिन जो दिन होता है वो परिवा के नाम से जाना जाता है। दीपावली के जो दूसरे दिन होता है वो अमावस्या के बाद शुक्ल पक्ष में होता है, लेकिन होली के दूसरे दिन परिवा मनाई जाती है। इसका विशेष महत्व ये है कि ये कृष्ण पक्ष में पड़ता है और उस परिवार से इस परिवार का महत्व ज़्यादा है। तंत्र की क्रियाएं यानी अमावस्या और पूर्णिमा, ये दोनों तिथियों में तंत्र क्रियाएं होती हैं। साधक क्रियाओं को सिद्ध करते हैं, जैसे नज़र झाड़ना, टोना झाड़ना, तमाम देवियों को सिद्ध करना, तमाम देवताओं को, काल भैरव, हनुमान जी को सिद्ध करना, ये सब सिद्धियां होती हैं और इनकी निकारी भी की जाती है। तो दूसरे दिन जैसे किसी को ले जाओ ले आओ तो उनका भी दुष्प्रभाव, ले जाओ ले जाओ, यानी जो शक्तियों का जो प्रभाव शांत करने जाते हैं तो इसका भी दुष्प्रभाव लोगों के ऊपर पड़ सकता है, तो इसीलिए मना किया जाता है। और इस दिन भी कोई शुभ कार्य नहीं किया जाता है। तो ये दिन कब पड़ रहा है वो भी बता देती हूँ कि इस बार परिवा पड़ रहा है गुरुवार 9 फरवरी दिन गुरुवार के दिन। तो ये मतलब कि सुबह जो ये निकारी होती है, जो चीज़ों को डाला जाता है, ये ब्रह्म मुहूर्त यानी अर्धरात्रि में शुरू करके सुबह डाल दिया जाता है। तो सुबह से पूरे दिन, विशेषकर वो जिनका विवाह होने वाला है, वो बेटी हो या बेटा हो, जिनका विवाह हो चुका है अभी, जिनको लगन लग चुकी है, यानी लगन उसको बोलते हैं कि विवाह एक हफ्ता दस दिन में होना है, या जिनका विवाह हो चुका है उनके ऊपर भी प्रभाव पड़ता है, या जो गर्भवती बेटियाँ हैं, माताएँ हैं, उनके ऊपर भी बुरा प्रभाव पड़ता है। जो झालर वाले बच्चे हैं, जिनका मुंडन नहीं हुआ है, उनके ऊपर भी विशेष प्रभाव पड़ जाता है। तो लोग बोलते हैं, कहीं कुछ तो नहीं हुआ, अचानक बीमार हो गई, लड़की शादी के बाद अचानक बीमार रहने लगी और उनके बाल बच्चा होने में दिक्कत आने लगी। तमाम चीज़ें क्यों होती हैं? क्योंकि ये सब चीज़ आप लोगों के जानकारी में नहीं रहती और आप लोग आधुनिकता के कारण इन सब चीज़ों को नहीं मानते। शहर में, देहात में हर जगह यह क्रियाएँ होती हैं, इसीलिए इन दिनों को वर्जित किया गया है शुभ कार्य के लिए। मान लीजिए कि होलाष्टक समाप्त हो रहा है आठ तारीख को, जैसे बताई हूँ, नौ तारीख को भी विवाह मुहूर्त वगैरह सभी चीज़ें हैं, लेकिन फिर भी वर्जित रहता है इन दिनों में कुछ भी शुभ कार्य, यानी जो परिवाह दिन होता है, इस दिन वर्जित रहता है चीज़ें। तो इस दिन कम से कम बाहर निकलें और विवाह वगैरह अगर है, मान लीजिए मुहूर्त के कारण आपके यहाँ, तो ऐसे में अपनी बच्ची को, लड़की को जिसका विवाह है, उसको बचा के रखें कि कोई भी अनजान व्यक्ति या कोई जान पहचान का भी व्यक्ति, तमाम ऐसे लोग होते हैं कि आपके मुंह पर अच्छा अच्छा बोलते हैं लेकिन अंदर से द्वेष रखते हैं। और विवाह में जब विवाह पड़ता है उस समय सब क्रियाएं प्रबल हो जाती हैं, उनके सिर में हाथ रख के, कंधे में हाथ रख के, मंत्र बोल के, आपको पता भी नहीं चलेगा, मंत्र बोल के वो क्रियाओं को दे देते हैं। फिर लड़की बीमार रहने लगती है, उसको संतान होने में दिक्कत होती है, फिर तमाम चीज़ें की व्यवधान उत्पन्न हो जाता है। बहुत ही सावधानी से, इसीलिए बच्चियों को जिसका विवाह वगैरह है, जो झालर वाले बच्चे हैं, जो गर्भवती माताएं हैं, उनको बोलती हूँ कि लोहे की बिना जोड़ की अंगूठी पहने रहें और हींग <clears throat> हींग लगाए रहें। इसलिए जब बेटियों की विदाई होती है तो पहले की माताएं हींग को घोल के आंचल में लगा देती थी कि दूर की यात्रा है, जैसे डोली वगैरह में जाती थी तो तो राहे घाटे में कहीं रखे कहीं कुछ, तो कोई अनिष्ट शक्ति उनके ऊपर प्रभाव न कर सके। तो ये सब चीज़ें होती हैं। तो आपको मैं परिवा पर्व के बारे में बता रही हूँ। शुभ कार्य वर्जित ही रहते हैं परिवा के दिन भी, जैसे होली के समय वर्जित रहते हैं। तो जब जानकारियाँ लोगों को होती हैं तो वो लोग करते हैं, जब जानकारी ही नहीं रहती तो अज्ञानतावश चीज़ों को किया जाता है। तो परिवा पर्व में भी सावधान रहें, जो 9 फरवरी गुरुवार के दिन है। जिनको ऑफिस वगैरह किसी ज़रूरी काम से जाना ही है तो वो जा सकते हैं, लेकिन अगर ये सब चीज़ें कहीं रास्ते में मिलें तो उनको उनके ऊपर से लांघ के नहीं जाना होता है। मान लीजिए जैसे गाड़ी आप चला रहे हैं तो वो सब चीज़ें चौराहे वगैरह पर हुई मिलती हैं, तो उसको टाल के, यानी उसको किनारे से करके जाएं, उसी के ऊपर चढ़ा के ना जाएं, इससे काफ़ी दुष्प्रभाव पड़ता है। तो आपको मैं एक वीडियो और पिछले साल भी दी थी परिवा के बारे में कि होली के दूसरे दिन भी परिवा मनाई जाती है और शहरों के लोग जो है उनको जो देहात से आए हैं उनको पता है कि गांव में परिवा मनाई जाती है। और जैसे कि दीपावली के दूसरे दिन जो सूप वगैरह बजा के अलक्ष्मी को भगाया जाता है, वैसे इस परिवा में भी ऐसा करते हैं कि जो अलक्ष्मी होती हैं उनको सूपा से फटकारा जाता है। जैसे दीपावली में साफ सफाई होती है घरों में, देहातों में वैसे होली में भी साफ सफाई होती है, क्योंकि कच्चे घर वगैरह पहले रहते तो अब तो सब जगह पक्के घर हैं, तो लीपना झाड़ना पोछना सब करते थे। और जो होली के दूसरे दिन वाली परिवा होती है, इस दिन भी सूपा से, यानी सूपा को इस दिन पीटा नहीं जाता है, सूपा से जो गृह लक्ष्मी होती हैं घर का, वो हाँक के, यानी सभी घरों में सूपा का हवा देकर हाँक के और मेन गेट तक ले जाके और सूपा को धो लेती हैं और उसी सूपा को रख देती हैं। तो अगले जो दीपावली आती है, दीपावली की जो परिवा होती है जिसमें दरिद्र भगाते हैं, उसी सूपा से दरिद्र भगाया जाता है। तो एक क्रिया को आप इस बार करके देखना, उस बार शायद बताना भूल गई थी कि अलक्ष्मी को भी सूपा से फटकारा जाता है। तो जो कोने कोने में जो अलक्ष्मी रहती हैं उनको हवा देकर मेन गेट तक ले जाएं और मेन गेट पर ही सूपा को धो के और कहीं स्टोर रूम में उसको रख दें। अगली बार जब दरिद्र खेदने का काम होता है तो उसी सूपा से करके उसको फेंक देते हैं बाहर। तो मैं आपको परिवार के बारे में बताई हूँ। आपके यहाँ शुभ मंगल कार्य अगर हो रहे हैं तो बच्ची को घर के अंदर ही रखें। जो उनको श्रृंगार वगैरह करने के लिए ब्यूटी पार्लर वगैरह जाना रहता है तो उनको ही बुला के घर में ही कराएं। ऐसे में रात्रि वगैरह को बिल्कुल लड़की को घर से बाहर न निकलने दें, सावधान रहें और ऐसे ही आप हमारे साथ बने रहें, देखते रहें Asan Zindagi. तब तक के लिए नमस्कार।